Hello friends, welcome back to the channel puspa vlogs। और कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे से होंगे। तो आज मैं बेस्ट जो सामान होते हैं उसका रीयूज बताऊंगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्या बनाया है, यहाँ पे मैंने प्लांटर बनाया है और कितना अच्छा मनी प्लांट इसमें मैंने लगाया है देखिए, और कितना ये खूबसूरत लग रहा है। आप देख सकते हैं, इसको आप टेबल पर आराम से रख सकते हैं। तो इसको किस तरह से बनाते हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे कोई न्यू फ्रेंड्स आए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत मिल सके। तो देखिए फ्रेंड्स, इस टाइप के पॉट सबके घर में रहते हैं और जब ये प्लांट टूट जाते हैं, ये आर्टिफिशियल प्लांट है, तो इसको हम फेंक देते हैं। लेकिन आप इसको अब से फेंकिएगा नहीं, पैसे बचाइए, अपने घर में जो पड़े सामान है उससे ब्यूटीफुल प्लांटर बना सकते हैं। तो देखिए ये मेरा जो है प्लांट इसका टूट गया था और इसमें थर्मोकोल था, इसमें सीमेंट नहीं था, तो इसको मैंने निकाल दिया और इसको मैं कितना सुंदर अभी प्लांटर बनाऊंगी देखिएगा। तो सबसे पहले मैंने गैस को ऑन किया है और गैस को इस पे मैं खाना ही बना रही हूँ, तो गैस को भी मैंने वेस्ट नहीं किया। और ये देखिए पॉट है मेरे पास, वाइट कलर का आपने प्लांटर बहुत देखा होगा, मार्केट में बहुत महंगे मिलते हैं इस टाइप के वाइट प्लांटर। आप ज़रूर शॉप पे जाके पूछिएगा, इसका रेट बहुत कॉस्टली आता है। तो देखिए इस टाइप के कोई भी स्क्रू ड्राइवर हो तो उससे आप होल कर सकते हैं, कोई भी गोल लोहे का छड़ या रॉड कुछ भी हो तो उससे आप इसमें होल कर लीजिएगा पहले। तो एक बार में नहीं हुआ है क्योंकि ये हार्ड प्लास्टिक है, तो इसको मैंने दोबारा से गर्म किया है। और देखिए इसको मैं होल कर लेती हूँ थोड़ा सा, और देखिए होल हो चुका है। देखिए इसमें अंदर से अच्छे से होल हो चुका है। तो प्लांटर के लिए होल करना बहुत ज़रूरी है। अब मेरे पास मैं छत पे आ चुकी हूँ। बहुत सारे मैंने मनी प्लांट, मतलब कि एक मनी प्लांट से मैंने कम से कम दस बारह मनी प्लांट बनाए हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको किस तरह से कट करना है। कैंची से मुझे थोड़ा सा तिरछा मैं रखती हूँ और उसको कट कर लेती हूँ। और मनी प्लांट को जहाँ से आपके रूट्स, छोटे-छोटे रूट्स होते हैं ब्लैक कलर के, वहीं से आपको लगाना है और वहीं से आपको कट करना है। तो पहले मैं छोटे-छोटे मनी प्लांट को काट लेती हूँ और मैं एक नहीं लगाऊंगी बल्कि उसको मैं घना लगाऊंगी ताकि वो काफ़ी खूबसूरत लगे, क्योंकि एक आप लगाएंगे अगर तो वो सिर्फ लंबा होता जाएगा और फैलेगा नहीं, घना नहीं होगा। तो इस तरह से मैं कम से कम तीन चार प्लांट को काटूंगी ऊपर से। मनी प्लांट काटने में कोई परेशानी नहीं है, जितना आप काटेंगे उतना ही वो ज़्यादा बढ़ता जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप काट के कटिंग करके बॉटल में भी लगा सकते हैं पानी के साथ।
तो मैंने कटिंग कर ली है मनी प्लांट को और इस पॉट में मैंने मिट्टी भर दिया और उसके पहले मैंने एक पत्थर डाला था फ्रेंड्स, आपने देखा होगा। तो एक पत्थर रखना बहुत ज़रूरी है ताकि मिट्टी वो होल के अंदर बैठ ना जाए, ताकि ड्रेन का जो रास्ता है वो बना रहे। तो इसके लिए एक पत्थर वगैरह रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अब मैं छोटे छोटे प्लांट, मनी प्लांट को कट कर लेती हूँ और इस तरह से तिरछा काटना है और इस तरह से प्लांट को लगा लेती हूँ। तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं ये वाइट कलर के प्लांटर। और मुझे प्लांट लगाना काफ़ी पसंद है, तो इसके लिए मैं थोड़ा सा मेहनत भी करती हूँ प्लांट के ऊपर। और सारे प्लांट को मैंने लगा लिया है इस तरह से। और अब ये भी ढीला है, मतलब पूरा अंदर तक अच्छे से नहीं गया है, तो इसमें मैं ऊपर से भी मिट्टी भरूंगी क्योंकि ये अभी अच्छे से लगा नहीं है। तो देखिए मैंने पूरे अच्छे से मिट्टी ऊपर से थोड़ा सा डाल दिया था और थोड़ा सा मैंने ऊपर से पानी स्प्रे भी कर दिया। और इसमें ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये छोटा सा पॉट है। और इसके नीचे मैं एक प्लेट रखूँगी ताकि पानी उसमें जाता रहे। तो देखिए कितना खूबसूरत मेरा प्लांटर बन के तैयार हुआ है और मैंने इसको कोई भी कलर नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, एक पैसे भी मैंने वेस्ट नहीं किए हैं। और ये टेबल पर रख सकते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।